दोस्तों, हूती विद्रोहियों को इजराइल के जहाज़ पकड़ना अब बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है और आज इजराइल के एनएसए की तरफ़ से खुली धमकी देते हुए बोला गया है कि अगर तुम जल्द से जल्द नहीं माने तो तुम्हारा ऐसा इलाज करेंगे कि तुम किसी के भी जहाज़ को पकड़ना भूल जाओगे। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि अब से 19 दिन पहले तुर्की से एक जहाज़ चला था जो भारत के गुजरात में आने वाला था, लेकिन बीच में ही हूती विद्रोहियों ने इस जहाज़ पर हेलीकॉप्टर की मदद से लैंडिंग कर कर इस जहाज़ पर पूरी तरीके से अपना कब्जा कर लिया था और इस घटना के 48 घंटों बाद यानी अब से 17 दिन पहले तुर्की का एक जहाज़ ब्लैक सी में आइसबर्ग से टकरा गया था, जिस कारण ये जहाज़ ब्लैक सी में ही डूब गया था और इस जहाज़ में जो 25 चालक दल बैठे हुए थे उन सभी की भी जान चली गई थी। और इस घटना के दो दिन बाद इजराइल का एक जहाज़ गल्फ ऑफ़ अदन से गुजर रहा था, लेकिन उसी समय ही इजराइल के इस जहाज़ पर अल मायादीन नाम के आतंकी संगठन ने कब्जा कर लिया था। इस कब्जे को करने के लिए अल मायादीन आतंकी संगठन की तरफ़ से इजराइल के इस जहाज़ के ऊपर कामिकाजी ड्रोनों से हमला भी किया गया था। और अब से सात दिन पहले ही पेंटागन की तरफ़ से बताया गया था कि तीन कमर्शियल जहाजों पर भी बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया गया है। साथ में अमेरिका की तरफ़ से यह भी बताया गया था कि हूती रेबल्स ने तो हमारे युद्ध पोतों पर भी मिसाइल से हमला करने की कोशिश की है, लेकिन हमारी शिप के अंदर डिफेंस सिस्टम लगा हुआ था, जिसकी वजह से हमने हूती रेबल्स की इन मिसाइलों को काफ़ी आराम, आराम से मार गिराया था। और इस घटना के होने के बाद हूती रेबल्स की तरफ़ से धमकी देते हुए कहा गया था कि अगर इजराइल का एक भी जहाज़ स्विस कैनाल से होते हुए रेड सी में आता है तो उस कंडीशन में हम इजराइल के उस जहाज़ पर तुरंत ही कब्जा कर लेंगे। इसी बात को देखते हुए आज इजराइल के एनएसए की तरफ़ से एक बयान दिया गया है और इस बयान में इजराइल के एनएसए की तरफ़ से अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से एक मांग की है और इस मांग में इजराइल की तरफ़ से कहा गया है कि हम आपको एक लंबा समय देते हैं, आप सभी देश मिलकर हूती विद्रोहियों को कंट्रोल में कर लें। यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हो तो हमको फिर खुद ही मैदान में उतरना पड़ेगा और फिर हम अपने हिसाब से रेड सी के अंदर से अपने सभी जहाजों को खुद ही बाहर निकाल लेंगे। फिर हम बाद में हूती रेबल्स को अच्छे से सबक भी सिखाएँगे। ये बयान इजराइल के एनएससी की तरफ़ से दिया गया है। साथ में इजराइल के एनएससी की तरफ़ से ये भी कहा गया है कि इस समय अमेरिका की नेवी जहाजों की सुरक्षा कर रही है, लेकिन फिर भी हूती विद्रोही अमेरिका के जहाजों को ही निशाना बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। ऐसी ही घटना अब से तीन से चार दिन पहले भी हुई थी, जब हूती विद्रोहियों ने इजराइल के एक जहाज़ पर रेड सी में हमला बोल दिया था। साथ में इजराइल के एनएससी की तरफ़ से ये भी बोला गया है कि अगर अगर हूती विद्रोही नहीं मानते हैं तो हम इनको अच्छे से मुँह तोड़ जवाब देंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हो कि क्या सभी देशों को मिलकर हूती विद्रोहियों के खिलाफ एक बड़ा एक्शन लेना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.